नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Atomy के एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही बर्निंग टॉपिक है, N Factor के बारे में। आप में से काफ़ी लीडर्स ज्वाइन हो चुके हैं और इंडिया के अंदर 15 लाख से के आसपास, 15 लाख के आसपास मेंबर्स ज्वाइन हो चुके हैं अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। और काफ़ी लीडर्स 2-2.5 साल से काम कर रहे हैं और Team Warrior भी 2.5 साल से ज़्यादा समय से काम कर रही है Atomy इंडिया के अंदर। तो जितने भी लीडर्स हैं उनको Atomy के बारे में A to Z information मिले जैसे ही वो लोग ज्वाइन होते हैं। तो काफ़ी चीज़ें हैं जो Atomy का जो कंपनसेशन प्लान है, Atomy का कंपनसेशन प्लान, पे आउट प्लान, इसके बारे में काफ़ी लीडर्स को नॉलेज है, काफ़ी लीडर्स को पूरी नॉलेज है, काफ़ी लीडर्स को ज़्यादा नॉलेज नहीं है, ठीक है। तो Atomy का जो N Factor है, अभी मेरी टीम में और इंडिया के अंदर Team Warrior में मैं पहला ऐसा व्यक्ति था जिसने N Factor के बारे में डिस्कशन किया था 11 महीने पहले, 10 महीने पहले कि आप मेरे चैनल पे जाइए, यूट्यूब पे वीडियो देखिए और N Factor के बारे में सबसे पहले मैंने इंट्रोडक्शन किया था कि N Factor क्या होता है, आपको जो कमीशन मिलता है, पे आउट मिलता है, वो किस प्रकार से मिलता है, वो N Factor की वजह से मिलता है और उसका कैलकुलेशंस किस प्रकार से करते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि Team Warrior का जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और Team Warrior को मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ कि Atomy की सही और सटीक जानकारी A to Z information है, ठीक है। और अभी हमारे मेंबर्स ने N Factor के बारे में उनको पूरी नॉलेज है, उसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन मेरे पास काफ़ी टाइम से 2-3 महीने से रेगुलर कॉल आ रहे हैं कि N Factor के बारे में वीडियो बनाया जाए। काफ़ी कुछ क्रॉस लैग के लीडर्स हैं, मेरे अच्छे खासे फ्रेंड्स हैं, कुछ मेरे यूट्यूबर्स हैं, तो काफ़ी लोगों का कन्फ्यूजन है N Factor को लेकर के। और कुछ वीडियोज़ मार्केट में आए हैं, उनमें काफ़ी चीज़ें बताई गई है, ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ें उनमें भी मैं ऐड करना चाहूँगा उनकी नॉलेज के लिए जिन्होंने N Factor के कुछ वीडियोज़ बनाए हैं, उनमें काफ़ी कुछ ठीक है, लेकिन 5-10% कुछ और ऐड करना चाहूँगा मैं सही तरीके से उसमें, ठीक है। तो आपको बेसिक आइडिया हो गया होगा। और आज का जो वीडियो है, हमारा जो टॉपिक है हमारे चैनल के माध्यम से, वो N Factor के बारे में मैं आप सब लोगों से डिस्कस करूँगा, ठीक है। और मैं आशा के साथ बोल सकता हूँ कि ये वीडियो आप कंटिन्यू देखिए, इस वीडियो को कंटिन्यू देखिए, N Factor के बारे में आपका कोई डाउट नहीं बचेगा, ये मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ, क्योंकि हमारा सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, एजुकेशन सिस्टम, और उस एजुकेशन सिस्टम के अंडर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। और my self Rathore from Delhi दोस्तों। तो जितने भी जो वीडियोज़ हैं मैं आपके लिए बना रहा हूँ, जो भी वीडियो रिसर्च करके N Factor के बारे में, और काफ़ी टाइम से मैंने N Factor के बारे में वीडियो नहीं बनाया क्योंकि इंडिया का जो कंपनसेशन प्लान है और वो इंडिया की जो वेबसाइट है वो कहीं ना कहीं लॉन्च नहीं हुई थी, और वो लॉन्च भी हो चुकी है, काफ़ी कुछ चीज़ें उस पर आ चुकी है, कंपनसेशन प्लान आ चुका है। तो उसका वेट कर रहे थे हम कि जब वो आए तब हम इसके ऊपर एक अच्छा सा वीडियो लेकर के आए रिसर्च करके। लेकिन मेरे जो फ्रेंड सर्कल है, काफ़ी लोग इन वीडियो इसके ऊपर बनाने के लिए बोल रहे थे क्योंकि काफ़ी कुछ कन्फ्यूजन है अभी भी काफ़ी लोगों का, ठीक है। तो वो आपका कन्फ्यूजन इस वीडियो के माध्यम से डेफिनेटली 100% आज दूर होने वाला है। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक देखिए। और जो नए मेंबर्स हैं हमारे चैनल के ऊपर, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको Team warrior education system से रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ मिलेंगे आपको सही और सटीक जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से दोस्तों मिलती रहेगी। और यूट्यूब, फेसबुक और जितने भी Social Media प्लेटफॉर्म्स हैं, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिए उनको फॉलो कीजिए, आपको सारी जानकारी टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। इस वीडियो के माध्यम से सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि N Factor का फार्मूला होता है, उसका क्या रोल है। दोस्तों आपको जो डेली कमीशन मिलता है, जनरल कमीशन मिलता है, जिसको बाइनरी इनकम बोलते हैं, उस जनरल कमीशन के अंदर N Factor का बहुत बड़ा रोल है। इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि आपको जो डेली बेसिस पे पैसा मिलेगा बाइनरी इनकम के अंदर, वो कैलकुलेशन होकर के मिलता है, ऐसे ही नहीं मिलता आपको। एक N Factor का फार्मूला होता है, उसके ज़रिए आपको जो डेली पैसा मिलेगा, बाइनरी कमीशन मिलेगा, उसके आधार पे मिलता है। सेकंड, N Factor को कैसे कैलकुलेट करते हैं इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। थर्ड, डेली कमीशन के अंदर N Factor का क्या रोल है, जो बाइनरी कमीशन आपको मिलेगा डेली बेसिस पे, वीकली विड्रा कर सकते हो आप उसको, एक्सेप्ट संडे और नेशनल हॉलीडे आपको डेली कमीशन, जनरल कमीशन नहीं मिलेगा। बाकायदा आप उसको एक्सेप्ट संडे और नेशनल हॉलीडे छोड़ करके आप वीक में, महीने में 4 बार इसको विड्रा कर सकते हैं। डेट्स आपको बता दी जाएंगे Atomy की तरफ से। तो डेली कमीशन के अंदर, बाइनरी कमीशन के अंदर इसका क्या रोल है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। फिर जो N Factor का सबसे बड़ा रोल है global sales PV. Global sales PV क्या होता है इसके बारे में डिस्कस करेंगे, उसका कैलकुलेशन किस प्रकार से होता है इंटरनेशनली ग्लोबल सेल्स पीवी का। फिफ्थ पॉइंट है यहाँ पे daily matching PV calculation. Daily matching PV calculation क्या होता है, मैचिंग क्या होती है, पीवी क्या होता है, मैचिंग पीवी क्या होता है, ये टर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। मैचिंग पीवी और ग्लोबल सेल्स पीवी, ये दो चीज़ें यहाँ पे जिस लीडर ने समझ लिया उसके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट सिक्स पॉइंट है, most important point, carry forward. अभी तक काफ़ी लीडर्स का कन्फ्यूजन है कि Atomy के अंदर कैरी फॉरवर्ड है या नहीं है, कैरी फॉरवर्ड है तो कब तक है, इसके बारे में भी काफ़ी लोगों का कन्फ्यूजन है। ठीक है, तो ये डाउट भी आज आपका यहाँ पे दूर होने वाला है। और पीवी फ्लशिंग क्या होती है, पीवी जीरो क्या होता है, बाइनरी कमीशन मिलने के बाद फ्लशिंग क्या होती है, एक्स्ट्रा पीवी का क्या यूज़ होता है, कैरी फॉरवर्ड है कि नहीं। तो आप इस चैनल के साथ बने रहिए, इस वीडियो के साथ दोस्तों बने रहिए। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं आपके साथ N Factor के बारे में। ओके, चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अभी। तो दोस्तों जैसे हम डिस्कस कर रहे थे इसके बारे में, तो N Factor में जानने से पहले जो लोग नए हैं हमारे इस यूट्यूब चैनल पे उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप हमारे जो जनरल कमीशन है, बाइनरी प्लान है, उससे रिलेटेड हमने वीडियो डाल रखे हैं, पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3। तो जनरल कमीशन क्या होता है, उसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, बाइनरी लेवल्स, आपका जो पर्सनल पॉइंट वैल्यू है, आपकी आईडी पे जो भी पर्सनल पॉइंट वैल्यू है, कितना पर्सनल पॉइंट वैल्यू है, उसके हिसाब से कुछ लेवल्स दिए गए हैं आपको। तो वो बाइनरी लेवल्स क्या हैं उसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। थर्ड, पर्सनल पॉइंट वैल्यू आपकी आईडी पे और उसके लेवल्स ठीक है, उसकी जानकारी पूरी होनी चाहिए। आपके पर्सनल पॉइंट वैल्यू के आधार पे आपकी आईडी पे क्या क्या लेवल्स हैं, पॉइंट क्या होता है, स्कोर क्या होते हैं, ये फिक्स होते हैं, ये सभी को पता है। आप उसको पॉइंट भी बोल सकते हो और स्कोर भी बोल सकते हो, जो कि आपको फिक्स रहता है अलग अलग लेवल्स के हिसाब से। उसके बाद आपको N Factor की कैलकुलेशन समझ में आएगी। तो जो नए लीडर हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, सबसे पहले इस वीडियो को देखने से पहले पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 जो वीडियोज़ हैं हमारे, इन सेपरेट वीडियोज़ बना रखे हैं मैंने इनके ऊपर, तो वो वीडियो देखिए आप सभी लोग, ठीक है, 4 पॉइंट्स के ऊपर। फिर ये N Factor के बारे में आपको समझ में आएगा। अब N Factor के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं, तो इसको आप ध्यान से देखिए, ठीक है। तो दोस्तों जैसा आप स्क्रीन के अंदर देख रहे हैं, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ, ये जो भी N Factor का कैलकुलेशन है, ये 44% जो जनरल कमीशन होता है उसके अंदर N Factor किस प्रकार से काम करता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो जो फर्स्ट लेवल है हमारा, आपको टीम की इनकम तब मिलेगी जब आपकी पर्सनल आईडी पे 10,000 PV हो जाएगा, 10,000, ठीक है। 10,000 PV होने के बाद आपकी लेफ्ट की टीम और राइट की टीम अगर 3-3 लाख, फर्स्ट जो देखिए आप इसमें, अगर 3 लाख 3 लाख PV left and right side में आपका एक दिन में मैचिंग हो रहा है तो आपको यहाँ पे स्कोर मिलता है 5, और जो कि स्कोर है वो फिक्स है। आप इसको पॉइंट भी बोल सकते हो, स्कोर भी बोल सकते हो, ये स्कोर फिक्स है। फर्स्ट लेवल पे आपको इनकम तब मिलेगी जब आपकी पर्सनल आईडी पे 10,000 PV हो जाएगा, और 10,000 PV कितने रुपए में होगा उसके लिए आपको वेट करना है। अभी Atomy इंडिया की तरफ से प्रोडक्ट की फाइनल लिस्ट आई नहीं है, ठीक है, और पॉइंट वैल्यू कितना होगा, किस प्रोडक्ट का कितना पॉइंट वैल्यू होगा और कितना प्राइस होगा, उसकी लिस्ट आ जाएगी, तब आप कैलकुलेशन कर लेना 10,000 पॉइंट वैल्यू कितने रुपए में होंगे। ओके, 10,000 PV minimum आपको चाहिए आपकी टीम का अगर कमीशन आपको लेना है तो 10,000 PV आपके पर्सनल आईडी पे हो जाता है, तो यहाँ पे आप बन जाते हैं सेल्स रिप्रेजेंटेटिव, आपका रिकॉग्निशन होगा, सेल्स रिप्रेजेंटेटिव आप यहाँ पे कहलाओगे। और 3-3 लाख पॉइंट वैल्यू एक दिन में अगर मैच हो गया तो आपको स्कोर मिलेगा 5, और कितना पैसा मिलेगा, प्लस माइनस अप्रोक्सीमेटली $25 के आसपास बताते हैं। और डॉलर की वैल्यू जैसा कि आपको पता है अभी 73, 4, 5 जो भी चल रही हो, ये अप्रोक्सीमेटली 1750 रुपये के आसपास यहाँ में बताया गया है, ठीक है। और ये जो पैसा है ये प्लस और माइनस, आपने जितनी भी स्लाइड्स देखी होंगी उसमें प्लस और माइनस होता है। इसका मतलब ये है कि ये $25 से ऊपर भी हो सकता है, नीचे भी हो सकता है, 1750 से ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है। ये जो पैसा मिलेगा ये डिपेंड करता है N Factor के ऊपर। तो आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि N Factor क्या है। जो भी आपको कमीशन मिलेगा फर्स्ट लेवल के ऊपर स्कोर 5 है, और Atomy के अंदर अलग अलग लेवल्स हैं बाइनरी प्लान के अंदर, ठीक है। 10,000 PV है, उसके बाद 3 लाख PV, फिर 5 लाख, सॉरी 3 लाख के बाद 7 लाख है, फिर 15 लाख, फिर 24 लाख PV, ठीक है। और उसके बाद जो मैचिंग के लेवल्स हैं 3 और हैं, यानी कि 8 लेवल्स हैं बाइनरी प्लान के अंदर। तो 8 लेवल्स का अलग अलग स्कोर है, मैक्सिमम स्कोर है 300, तो ये स्कोर दोस्तों फिक्स है, स्कोर है, पॉइंट है, आप इसको पॉइंट भी बोल सकते हो, स्कोर भी बोल सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। बेसिकली पॉइंट बोले जाते हैं इसको। तो ये पॉइंट फिक्स है आपकी आईडी पे, लेकिन जो पैसा मिलेगा ये पैसा प्लस माइनस इसलिए लिखा जाता है, ये प्लस माइनस होता रहता है ऊपर नीचे, वो N Factor के आधार पे होता है। और N Factor की जो कैलकुलेशन होती है वो घटती बढ़ती रहती है डेली। अभी N Factor में क्या होता है कि Atomy के अंदर जितना भी बिजनेस होता है एक दिन के अंदर, उसकी टोटल Atomy में कैलकुलेशन होती है। सेंट्रलाइज सॉफ्टवेयर है साउथ कोरिया के अंदर। तो जितना भी ग्लोबल पीवी एक दिन के अंदर जितनी भी सेल्स होती हैं, ग्लोबल सेल्स, जितना पीवी आता है एक दिन में, उसकी कैलकुलेशंस होती है N Factor के द्वारा। और वो फार्मूला मैं अभी आगे बताऊंगा, उससे पहले दो पॉइंट और बता रहा हूँ आपको। सपोज करो आपका एक तारीख को 10,000 पॉइंट वैल्यू आपने अपनी आईडी पे कर लिया और लेफ्ट में पहली तारीख को 1 लाख पीवी हुआ, राइट में 2 लाख पीवी हुआ, ठीक है। कैरी फॉरवर्ड है कि नहीं वो मैं बता रहा हूँ। और 2 तारीख को यहाँ पर कुछ बिजनेस नहीं हुआ और यहाँ पर अगेन 3 लाख पीवी हो गया और यहाँ पे 1 लाख है अगले दिन। तो 3-3 लाख जब तक नहीं होगा तब तक ये कैरी फॉरवर्ड रहेगा दोस्तों, ठीक है। Up to 3 lakh only. 3 lakh के बाद कोई भी यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड नहीं है। जैसे ही यहाँ पे आपका 4 तारीख को हो गया सपोज करो 3 लाख और यहाँ पे 3 लाख, तो आपको यहाँ पे ये स्कोर 0.5 मिलेगा और कमीशन उसका आपके अकाउंट में डाल देगी कंपनी और वीकली विड्रा कर सकते हो। यानी कि 3 लाख 3 लाख तक जब तक पॉइंट वैल्यू नहीं होगा तब तक कैरी फॉरवर्ड है, उसके बाद कुछ भी नहीं होगा। तो यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड का डाउट अप टू 3 लाख तक है, वो यहाँ पे आपका क्लियर हो चुका होगा। 3 लाख तक कैरी फॉरवर्ड है, उसके बाद कोई कैरी फॉरवर्ड नहीं है। अगर एक दिन में यहाँ पे 3 लाख पीवी हो गया और सेकंड में मैं बता रहा हूँ उसको देखिए आप, ठीक है, 10,000 पीवी एक दिन में आपका 3 लाख पीवी हो गया और एक दिन में राइट साइड में 5 लाख पीवी हो गया। ये राइट साइड और ये लेफ्ट साइड, यहाँ पे 5 लाख पीवी हो गया, यहाँ पे 3 लाख पीवी हो गया। जैसे ही दोनों तरफ आपका 3 लाख 3 लाख पीवी का मैचिंग होती है तो यहाँ पे कंपनी आपको कमीशन दे देती है 24 आवर्स के बाद आपके अकाउंट में, ठीक है। और ये जो 2 लाख एक्स्ट्रा हुआ है ये भी सेम डे, यानी कि 3-3 लाख मैचिंग के बाद जो एक्स्ट्रा पीवी है वो भी यहाँ पे 2 लाख एक्स्ट्रा पीवी हुई, ये भी N Factor की वैल्यू में जा करके इसकी वैल्यू को बढ़ा देता है, ठीक है। जो एग्जाम्पल के तौर पे आपको 1750 रुपये मिलना था, उसकी जगह एक्स्ट्रा पीवी हो गया तो इसका 1752 रुपये भी मिल सकता है, क्योंकि उसकी वैल्यू को बढ़ा दिया है इस एक्स्ट्रा पीवी ने। तो जितना भी एक्स्ट्रा पीवी एक दिन में बचता है मैचिंग के बाद, वो भी टोटल ग्लोबल मैचिंग पूल जो N Factor उसमें काउंट होता है, एक्स्ट्रा पीवी भी N Factor में ही चला जाता है। यहाँ पे 15 लाख हो गया, लेफ्ट साइड से 3 लाख हो गया, राइट साइड से 15 लाख हो गया, तो 3-3 लाख का स्कोर फिक्स है। आपको ये पैसा मिलना था लेकिन एक्स्ट्रा पीवी आपने कर दिया, किसी और ने कर दिया, तो थोड़ा सा पैसा बढ़ करके आपको मिल जाएगा डेफिनेटली। और इस लेवल पे 5 के स्कोर पे इंटरनेशनली कितने ऐसे लोग हैं जिनका 3-3 लाख पॉइंट वैल्यू मैच कर रहा है, ठीक है। तो उन सभी का कैलकुलेशन कंपनी करती है।
आपका 10,000 PV यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे 3 लाख और यहाँ पे 3 लाख, ठीक है। 3-3 लाख पॉइंट वैल्यू कितने लोगों का मैच हो रहा है और ये 5 का जो स्कोर है, पॉइंट है, ये कितने लोगों को मिल रहा है। तो कंपनी की तरफ से सॉफ्टवेयर में कैलकुलेशन होता है, सब कुछ फिक्स है वहाँ पे। जितने लोगों का 3-3 लाख पॉइंट वैल्यू मैच होता है उन सभी को उस लेवल पे बराबर पैसा बांटेगी। आप फर्स्ट लेवल पे हो, आपके एक साइड में 13 लाख हो गए, एक साइड में 3 लाख, जो एक्स्ट्रा PV किया है वो N Factor की वैल्यू को भी इंक्रीज कर देता है। यानी कि आपकी क्रॉस लेग ने भी फर्स्ट लेवल पे अगर एक तरफ ज़्यादा कर दिया तो उस दिन का फ़ायदा आपको भी मिलेगा यहाँ पे। सबसे बड़ी चीज़ ये है यहाँ पे, ठीक है। तो बेसिक जानकारी आपको यहाँ तक समझ में आई होगी कि N Factor की जो कैलकुलेशंस होती है वो किस प्रकार से होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मैं आपको स्टार्टिंग के जो 3 लेवल है उसके एग्जाम्पल्स दूंगा, ठीक है, और आपका और क्लियर हो जाएगा डाउट। फिर हम N Factor का फार्मूला के बारे में डिस्कस करेंगे। एग्जैक्टली जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपको पता होना चाहिए किस प्रकार से कैलकुलेशंस होती है, ओके। तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है, इस टेबल को ध्यान से देखिए आप लोग, ठीक है। इस टेबल के अंदर सारी चीज़ें बताई गई है। तो सबसे पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि ये तो आपका पर्सनल पॉइंट वैल्यू है, NPV N factor की कैलकुलेशन कैसे होती है। पर्सनल पॉइंट वैल्यू ये है, ये आपका राइट साइड और ये लेफ्ट साइड है, और ये लेवल्स हैं, 8 लेवल्स हैं बाइनरी प्लान के अंदर। ये आपका लेफ्ट का बिजनेस और ये राइट का बिजनेस, ये स्कोर है। ये जो स्कोर है 5, 15, 30, 60, 90, 150, 250, 300, ये फिक्स है, ये कभी चेंज नहीं हो सकता, ये तो फिक्स रहेगा आपका, ठीक है। और ये जो पैसा है, ये जो इनकम वाला आप देख रहे हैं आप, ये प्लस माइनस होता रहता है, प्लस माइनस, क्योंकि ये N Factor के ऊपर ये पैसा मिलता है, ये फिक्स नहीं है। ये अप्रोक्सीमेटली एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको बताया है। फर्स्ट लेवल पे आपको 1750 बताया है, आपको 1500 भी मिल सकता है, 2000 भी मिल सकता है, डिपेंड करता है कि उस दिन का N Factor कितना होगा फर्स्ट लेवल पे, कितना मैचिंग पूल जा रहा है, 3-3 लाख। इन बाइनरी इनकम लेने के लिए 10,000 PV आपकी पर्सनल आईडी पे होना चाहिए। लेफ्ट एंड राइट में 3-3 लाख का मैचिंग होता है तो 5 का स्कोर मिलता है और अप्रोक्सीमेट इतना मिलता है। सेकंड लेवल पे 3 लाख PV है आपका, 3 लाख PV आपका पर्सनल होना चाहिए, लेफ्ट में 3 लाख PV, right में 3 लाख PV का मैच होता है तो 15 का स्कोर है। थर्ड है आपकी पर्सनल आईडी पे अगर 7 लाख पॉइंट वैल्यू होता है और 7 लाख पॉइंट वैल्यू एक दिन में मैच होता है तो यहाँ पे आपका 30 का स्कोर है और वो इतना है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे आपका पर्सनल आईडी पे 7 लाख पॉइंट वैल्यू है लेकिन 3 लाख मैच कर रहा है आपका, तो क्या स्कोर होगा? स्कोर ये वाला मिलेगा आपको, ठीक है। ये डाउट है काफ़ी लोगों का। फिर आपका पर्सनल आईडी पे 15 लाख पॉइंट वैल्यू है और 15-15 लाख अगर मैच हो गया आपका एक दिन के अंदर तो आपको 60 का स्कोर मिलेगा, अप्रोक्सीमेटली इतना रुपया मिलेगा उस दिन का। अगले दिन से फिर जीरो से स्टार्ट होगा, ओके। एक दिन में जो भी बाइनरी इनकम मिलेगी आपको मिल जाएगी, अगले दिन से फिर जीरो से काउंट होगा आपका बिजनेस, ये आपको ध्यान रखना है। फिर लास्ट है 24 लाख PV।
आप अपनी पर्सनल आईडी के ऊपर मैक्सिमम 24 लाख पीवी एक्यूमुलेट कर सकते हो, उससे ज़्यादा का आइटम आप बाई नहीं कर सकते। और नेक्स्ट ईयर एक प्रोडक्ट बाई कीजिए, ये पीवी आपकी आईडी पे कंटिन्यू रहेगा, ठीक है। एक दिन में अगर 24 लाख पॉइंट वैल्यू मैच करता है राइट से, 24 लाख पॉइंट वैल्यू लेफ्ट से मैच करता है, तो 90 का स्कोर मिलता है और अप्रोक्सीमेटली इतना रुपये मिलता है, 25-26 हज़ार के आसपास उस दिन का। नेक्स्ट आपकी आईडी पे भी ये 24 लाख पॉइंट वैल्यू कंटिन्यू बना रहेगा, ठीक है। ये नेक्स्ट लेवल है 60 लाख लेफ्ट में, 60 लाख लेफ्ट में, 60 लाख राइट में, तो 150 का स्कोर मिलेगा, इतना पैसा मिलेगा। फिर 24 लाख पर्सनल आईडी पे उतना ही रहेगा। राइट साइड में अगर 2 करोड़ पॉइंट वैल्यू, लेफ्ट साइड में 2 करोड़ पॉइंट वैल्यू मैच करता है तो 250 पॉइंट मिलेगा और 70,000 के आसपास आपको इनकम मिल सकती है। लास्ट है 5 करोड़ पॉइंट वैल्यू लेफ्ट में, 5 करोड़ पॉइंट वैल्यू राइट में मैच करता है, तो एक दिन का 90,000 से 1 लाख के आसपास उस दिन का कितना N Factor से कैलकुलेशन निकल करके आता है, इस लेवल पे कितने लोग हैं उनमें इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है। इस लेवल पर जो जितने भी लेवल्स हैं उसमें सभी में पैसा इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है। लास्ट के 4 लेवल्स मैं वाइप ऑफ कर रहा हूँ। अब मैं आपको N Factor का फार्मूला समझा रहा हूँ, ठीक है। ये बेसिक जानकारी थी जो कि आपको देनी थी। कुछ नए लीडर्स हैं तो उनको अगर मैं डायरेक्ट N Factor के ऊपर लेकर के जाऊँगा फार्मूले के ऊपर तो उनको कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो ये बेसिक जानकारी आपको बताने बहुत आवश्यकता थी, ओके। तो दोस्तों Atomy का जो N Factor का फार्मूला ये है, आपकी स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। एन इक्वल टू क्या होता है, Atomy daily PV, Atomy daily PV into 44% divided by Atomy daily matching score. तो Atomy का जो डेली पीवी होता है, जिसको आप बोल सकते हो global PV, sales PV, daily का हर 24 घंटे के बाद Atomy के सॉफ्टवेयर में कैलकुलेशंस होती है। जितना भी डेली का पीवी गिरता है Atomy के अंदर उसकी कैलकुलेशंस होती है into 44% divided by Atomy daily matching score. Example के तौर पे फर्स्ट लेवल है 10,000 पीवी, इस फर्स्ट लेवल के अंदर Atomy में कितने लोग हैं, ठीक है, फर्स्ट लेवल के ऊपर कितने लोगों का मैच हो रहा है, इस 5 का स्कोर कितने लोग क्वालिफाई कर रहे हैं। सपोज करो 5 के स्कोर पे 50 लोग क्वालिफाई कर रहे हैं, 100 लोग क्वालिफाई कर रहे हैं, और लेफ्ट एंड राइट में कितना पीवी जा रहा है। इस एक लीडर का पीवी 3 लाख पीवी लेफ्ट में, 3 लाख पीवी राइट में, और जितने लोगों का मैचिंग हो रहा है उनका कितना पीवी गिर रहा है वो, और कितने स्कोर कितना, ये 5 के स्कोर पे यहाँ पे नीचे कितने लोग आएंगे, 1000, 2000, 5000, 20,000, कितने लोग हैं वो, और डेली मैचिंग पीवी ये वाला कितना पीवी जा रहा है आपका, और इंटू 44%। अभी मैं नेक्स्ट आपको एक डायग्राम बना करके बताऊंगा। ये बेसिक फार्मूला होता है आपका Atomy के अंदर। सेकंड लेवल पे आपका पर्सनल पीवी 3 लाख हो गया, लेफ्ट में 3 लाख पीवी, राइट में 3 लाख पीवी, स्कोर मिलेगा 15 आपका, ये फिक्स है। और ये पैसा 4 से 5 हज़ार के बीच आपको मिलेगा। डिपेंड करता है कि इस लेवल पे कितने लोगों का मैचिंग हो रहा है और इस लेवल पे कितने लोग हैं और इस लेवल पे किसका एक्स्ट्रा पीवी हो रहा है, वो उसकी वैल्यू को बढ़ा देगा, ठीक है। तो ये मैं अभी एक डायग्राम बना रहा हूँ, उसके ऊपर मैं आपको बिल्कुल क्लियर कट इन्फॉर्मेशन दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट आप एक डायग्राम के माध्यम से आपको कैलकुलेशन पता चल जाएगी, ठीक है। देखिए नेक्स्ट इस डायग्राम के अंदर देखिए दोस्तों स्टेप बाय स्टेप, तो एक डायग्राम है, बोर्ड छोटा है इसलिए कंप्लीट में इतना ही आया है। और ये एग्जैक्टली आप देखिए, ये एक लीडर है, इसकी पर्सनल आईडी पे 24 लाख पीवी है। ओके, पर्सनल आईडी पे 24 लाख पीवी है। जब 24 लाख पीवी होता है तो यहाँ पे कंपनी आपको 90 का स्कोर देती है जो कि फिक्स है। सेकंड 15 लाख पीवी हो गया, इसके लेफ्ट में 7 लाख, राइट में 7 लाख, ये सेकंड लीडर है तो इसका 7 लाख पीवी हो गया। 15 लाख का जो पॉइंट वैल्यू है ये लेफ्ट एंड राइट में अगर आपका मैच करता है तो यहाँ पे आपका 60 का स्कोर कंपनी देती है। ओके, 60 का स्कोर। 7 लाख पॉइंट वैल्यू आपका होता है तो कंपनी आपको 30 का स्कोर देती है। अगर 3 लाख पॉइंट वैल्यू आपकी पर्सनल आईडी पे और 3-3 लाख की मैचिंग होगी तो 15 का स्कोर देती है आपको, ठीक है, इस लेवल पे। और 3 लाख लेफ्ट में 3 लाख राइट में, ये जो लास्ट का देख रहे हैं सभी का मिनिमम 3-3 लाख मैचिंग हो रहा है, तो ये सभी 15 पॉइंट्स के लिए एलिजिबल हैं ये सभी लोग। ओके, और जिसका 7 लाख पॉइंट वैल्यू है पर्सनल आईडी पे, लेफ्ट में 7 लाख मैच कर रहा है, ये इसका यहाँ पे 4 हो जाएगा, ठीक है, सॉरी ये 4 और ये इधर इसका भी 5 कर सकते हैं हम, ठीक है। तो इनको स्कोर उतना मिलेगा। तो इस प्रकार से इस टेबल के माध्यम से मैंने ये बताया गया है कि जितना पॉइंट वैल्यू आपका मैच होता है उसके हिसाब से स्कोर फिक्स है। अब N Factor की कैलकुलेशन कैसे होती है वो आपको मैं बताने जा रहा हूँ, किस प्रकार से हम N Factor की कैलकुलेशन करते हैं वो आप देखिए इस स्लाइड्स के माध्यम से। Next, okay, 24 lakh point value, 15 lakh point value, 7 lakh point value और 3 लाख पॉइंट वैल्यू। 3 लाख वाले को 15 का स्कोर मिलेगा, 7 लाख पॉइंट वैल्यू मैच कर रहा है तो उसको 30 का स्कोर मिलेगा, 15 लाख मैच कर रहा है तो 60 का स्कोर मिलेगा, 24 लाख मैच कर रहा है तो आपको 90 का स्कोर मिलेगा। और जो पेमेंट वो मिलेगी जो N Factor के कैलकुलेशन से निकल करके आएगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो देखिए आप नेक्स्ट में देखिए, तो यहाँ पे दोस्तों N Factor की कैलकुलेशन क्या होती है, daily global matching PV. Daily global matching PV का मतलब जो मैं यहाँ पे एक स्कोर उठा रहा हूँ सिर्फ ओनली, ठीक है, ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। ऊपर का मैंने वाइप कर दिया है, नीचे देखिए जो 3 लाख पॉइंट वैल्यू, तो एक स्ट्रक्चर है उसके अंदर 3 लाख पॉइंट वैल्यू, ये ग्लोबल स्ट्रक्चर मान के चलिए आप, ठीक है। जब आपका 3 लाख पॉइंट वैल्यू सेकंड लेवल पे हो आप, पहला लेवल 10,000 पॉइंट वैल्यू है, वहाँ पे 5 का स्कोर मिलता है। सेकंड अगर आपका पर्सनल आईडी पे 3 लाख पॉइंट वैल्यू होता है, स्कोर आपका हो जाता है 15, जो कि यहाँ पे दिखा रखा है मैंने, ठीक है। अब इसको यहाँ पे वाइप कर रहा हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। अब ये इस स्ट्रक्चर से देखिए 3-3 lakh point value personal ID पे सभी का है और उनके नीचे भी 3-3 lakh point value minimum match कर रहा है, ठीक है। तो N Factor कैसे निकालते हैं, डेली ग्लोबल मैचिंग पीवी। तो ये ग्लोबल मैचिंग पीवी है डेली बेसिस पे, 3 + 4 यहाँ पे मैंने कर रखा है, फिर 5 और 3 यहाँ पे ऐड कर रखा है, फिर इसका 3 और 4 यहाँ पे ऐड कर रखा है। इस तरह के हर लीडर्स का यहाँ पे ऐड किया हुआ है, यानी कि 3 लाख मिनिमम होना चाहिए, 3-3 लाख, और लेफ्ट एंड राइट से 3 लाख से एक्स्ट्रा जैसे 5 हो गया तो वो भी ग्लोबल मैचिंग पूल में जाएगा सेम डे कैलकुलेशन में। अब इस लेवल पे कितने लोग ऐसे हैं जिनको मैचिंग मिल रहा है? 1 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 यहाँ पे लीडर्स ऐसे हैं जिनको यहाँ पे स्कोर कितना मिल रहा है, 15 का। तो ये 8 × 15 ये हो गया, ठीक है। तो इतने लोगों को, 8 लोगों को यहाँ पे स्कोर 15 मिल रहा है, ठीक है। तो ये divided by daily global matching PV divided by score. Score ये 15 कितने लोगों को मिल रहा है एक दिन में, यहाँ पे 8 है। अभी इसका एग्जांपल के यहाँ पे 8000 भी हो सकता है, 8 लाख भी हो सकता है। एक दिन के अंदर 8 लाख लोगों का भी 3-3 लाख पीवी मैच हो सकता है। और इंटू ये मल्टीप्लाई इंटू 44%, 44% ये कैलकुलेशन है। और यहाँ से जो भी पैसा निकल करके आएगा अप्रोक्सीमेटली 4-5 हज़ार जो भी आएगा प्लस माइनस, इस लेवल पे आपका 15 का स्कोर आपको मिल रहा है, इस लेवल पे आपको इस कैलकुलेशन से अप्रोक्सीमेटली इतना आएगा, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझा रहा हूँ, इसको फिक्स नहीं मानना है आपको, ठीक है। सेकंड लेवल पे हम बताते हैं ना कि 4 से 5 हज़ार रुपये आता है, तो इस तरीके से वो कैलकुलेशंस होती है जो कि daily matching PV divided by personal score into 44%, ये N Factor का फार्मूला है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज आपका जो N Factor का डाउट क्लियर हो चुका होगा पूरी तरीके से। अगर अभी भी आपका डाउट है तो आप मेरे को कॉल कर सकते हैं, और एक वीडियो मैं और बना रहा हूँ N Factor के ऊपर। ये बोर्ड प्रेजेंटेशन थी जिसके द्वारा मैंने आपको समझाया था सारी चीज़ें। तो बोर्ड प्रेजेंटेशन के द्वारा काफ़ी लोगों के डाउट्स क्लियर हुए होंगे, बेसिक डाउट्स, और जिनके अभी डाउट्स हैं वो ये फार्मूला लिख सकते हैं, Atomy daily matching PV, matching PV, ठीक है, divided by Atomy daily total score, total score मतलब total matching score, okay, into 44%। ये N Factor का फार्मूला है। Atomy daily matching PV, matching PV क्या होता है? जो भी ग्लोबल सेल्स पीवी होता है एक दिन के अंदर कितने लोगों का मैच कर रहा है पीवी और कितना कितना मैच कर रहा है, ठीक है, और किस लेवल पे है, कितना स्कोर है डिवाइडेड बाई वो, और जो स्कोर मैचिंग स्कोर है, मैचिंग होने के बाद स्कोर मिलेगा, वो स्कोर कितने लोगों को मिल रहा है, ठीक है, मैचिंग पीवी स्कोर, ये जो स्कोर है कितने लोगों का पीवी मैच कर रहा है ग्लोबल सेल्स के थ्रू एक दिन में, और स्कोर कितने लोगों को मिल रहा है वो स्कोर होता है। और ये फार्मूला होता है Atomy daily matching PV divided by Atomy daily total matching score into 44%, ये इसका फार्मूला है। आशा करता हूँ कि दोस्तों ये जो है आपको समझ में आ गया होगा। और एक लास्ट की चीज़ यहाँ पे और बता देता हूँ, जो आपको Atomy का जो कमीशन मिलता है उसका फार्मूला बता रहा हूँ, जनरल कमीशन।
जो आपको मिलता है उसका क्या फार्मूला है दोस्तों, daily matching score into N, daily N value, daily N value. ये जो जनरल कमीशन आपको मिलता है, डेली मैचिंग स्कोर कितना है इनटू डेली एन वैल्यू कितनी निकल करके आ रही है, इस प्रकार से ये फार्मूला है दोस्तों। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आया होगा, आपके काफ़ी डाउट्स दूर होंगे। और फिर भी अगर आपके डाउट्स दूर नहीं होंगे तो मैं एक वीडियो आपके लिए और लेकर के आ रहा हूँ। उस वीडियो में मैं काफ़ी कुछ शॉर्टकट तो नहीं बोलूँगा, उसमें भी मैं अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो यहाँ तक जो हमने एक्सप्लेन किया है N Factor के बारे में, तो N Factor का कैलकुलेशन वो आपको यहाँ पे समझ में आ चुका होगा दोस्तों, ठीक है। तो ये एक तरीका था आपको समझाने का स्टेप बाय स्टेप। और नेक्स्ट वीडियो में मैं कुछ पिक्चर्स के साथ आ रहा हूँ और उसमें मैं आपको N Factor के बारे में अगर अभी भी आपका कुछ डाउट्स है तो वो क्लियर करेंगे, दूर करने की कोशिश करेंगे डेफिनेटली। और जो नए मेंबर्स हैं, अगर आप इस चैनल पे आए हो, आपको Team Warrior का एजुकेशन सिस्टम अच्छा लगा है, अगर आप Team Warrior के साथ जुड़ना चाहते हो तो आप मेरे को कॉल कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो। आपको और आपकी पूरी टीम को दोस्तों Team Warrior एजुकेशन सिस्टम का पूरा सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं और आपको Team Warrior एजुकेशन की सिस्टम की तरफ से पूरा सपोर्ट मिलेगा और आपको सही और सटीक जानकारी दी जाएगी। और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपकी टीम के अंदर जो भी कन्फ्यूजन चल रहा है डेली कमीशंस को लेकर, जनरल कमीशंस को लेकर, N Factor को लेकर के, वो दूर हो जाएगा डेफिनेटली। आशा करता हूँ कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को, और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको latest information time to time मिलती रहे दोस्तों। Thank you very much दोस्तों।